नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, बालों को काला और लंबा बनाए रखना बहुत ही चैलेंज हो गया है, क्योंकि आजकल ऐसी हमारी लाइफ हो गई है। हमारा एक तो खान पान, ऊपर से दिनचर्या, किसी की ढंग से नींद नहीं पूरी हो पा रही है तो कोई वर्क की वजह से सही ढंग से आराम नहीं कर पा रहा है, किसी का खाना सही से नहीं हो पा रहा है, कोई बहुत ज़्यादा पोल्यूशन में रहता है। इन सब वजहों से कहीं ना कहीं हमारा शरीर जो है वो बीमार होता जा रहा है। ठीक बालों पर भी वैसा ही प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है जब हम इन चीज़ों का केयर नहीं करते हैं तो। तो आइए आज हम सभी एक ऐसे होममेड रेमेडीज़ के बारे में जानते हैं जिसके सहारे आप अपने बालों को बहुत लंबा बना सकते हैं, यानी कि हेल्दी रख सकते हैं। और जब भी आपके बालों को पूर्ण पोषण मिलेगा तो वो आसानी से ग्रो करेंगे और ज़्यादा दिनों तक ब्लैक एंड शाइनेबल रहेंगे भी। इसीलिए आज हम आप सभी के लिए होममेड रेमेडीज़ लेकर के आए हैं जिसके सहारे आप अपने बालों को खूबसूरत रख सकते हैं। बालों को दुगनी या फिर तिगनी स्पीड से आप लंबा कर सकते हैं। बहुत सारे लोग देखा होगा आपने, जब बाल कटा लेते हैं तो सोचते हैं कैसे जल्दी बाल लंबे हो जाएं और समझ में नहीं आता है। तो इसके लिए आपको जो ज़रूरी सामग्री चाहिए होगी वो नोट कर लीजिए। आपको चाहिए होगा बादाम ऑयल, विटामिन ई कैप्सूल, इसके अलावा वैसलीन चाहिए होगा आपको। अब जानिए इसको करना क्या है। सबसे पहले आप बादाम ऑयल लीजिए, इसको एक बाउल में डाल लीजिए दो चम्मच। इसके बाद एक विटामिन ई कैप्सूल डाल लीजिए। अगर ईवीएम 600 mg की कैप्सूल है आपके पास तो एक डालना है आपको, और अगर आपके पास ग्रीन वाली ईवियन 400 mg है तो उसको दो डाल लीजिए। जी हाँ, उसमें आपको मिला लेना है, आपको बादाम ऑयल यानी कि आलमंड ऑयल में आपको मिलाना है ईवियन 600 विटामिन ई कैप्सूल। एक को निचोड़िए और उसमें मिला लीजिए अच्छे ढंग से। इसके बाद आपको आधा चम्मच उसमें वैसलीन मिलाना है। जी हाँ, आधा चम्मच लेकर के वैसलीन अच्छे से अब इसको मिला लीजिए। इन तीनों का पेस्ट एक तैयार हो जाएगा आपको। अब क्या करना होगा आपको कि उस पर फिंगर डैप कीजिए अपने तीनों या फिर चारों अंगूठे को छोड़ करके बाकी चार उंगलियां उसमें डुबोइए। फिर उनसे स्कैल्प पे मजा, फिर उनसे अपने बालों की स्कैल्प पे मसाज कीजिए। जी हाँ, बालों की जड़ों में आपको धीरे धीरे हल्के हाथों से मसाज करना है जिससे अच्छे तरीके से ये पेस्ट बालों में लग जाए। इसके बाद ये ध्यान रखें कि जब भी ये औषधि का प्रयोग करना है आपको रात को करना है, और ख़ास करके आप संडे का दिन एक दिन मिलता है सप्ताह में, उसी दिन करें तो बेहतर है, क्योंकि आप बालों की सबसे पहले तो शाम को सफाई कर लें, जब बाल साफ़ हो जाएं, क्लीन हो जाएं, इसके बाद रात को सोने जाएं तो उससे पहले बालों में ये लगा लें औषधि, ताकि डस्ट ना पड़े फिर से वापस इस पर, ये ध्यान रखें।
आपको करना क्या है, फिंगर्स की सहायता से जड़ों में धीरे धीरे मालिश करनी है। जब मालिश अच्छे से हो जाए आप सो जाएं, छोड़ दें ऐसे ही सारी रात के लिए। तकिए के रूप में एक कोई भी कपड़ा जो कि गंदा हो, गंदा से मतलब है हमारा जो आप छोड़ चुके हों, सफाई होना चाहिए, कपड़ा साफ होना चाहिए, गंदा नहीं होना चाहिए। बस मतलब ये है कि जिस कपड़े को आप पहनना छोड़ चुके हों उसको डाल लीजिए ताकि आपके बिस्तर में ये वैसलीन और ऑयल लगे नहीं। अगली सुबह उठ करके अच्छे से इसको धो लीजिए, वॉश कर लीजिए, शैम्पू कर लीजिए। सप्ताह में आपको बस एक बार इस प्रयोग को करना है, ज़्यादा नहीं करना है। इससे आपके बालों को पूर्ण पोषण मिल जाएगा। विटामिन ई ज़रूरी होता है बालों के विकास के लिए और उनको काला बनाए रखने के लिए। इसके अलावा वैसलीन और आलमंड ऑयल, उसमें मॉइस्चराइजिंग गुण होते हैं जो कि इसको ऑलवेज ड्राइनेस से बचाएगा, जिसकी वजह से आपके बाल आसानी से ग्रोथ कर पाएंगे और बहुत लंबे, यानी कि जितने लंबे आप चाहते हैं उतने लंबे बाल आपके हो जाएंगे। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए, जिसके सहारे आप अपने बालों की ग्रोथ को दुगनी या फिर तिगुनी स्पीड से बढ़ा सकते हैं। ऐसे ही अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।